वेनेजुएला में मारामारी के बीच में अचानक से अमेरिका क्यों पहुंच रहा है गुयाना? और अमेरिका के इस पहुंचने से क्या बहुत सारा गेम बदल जाएगा? और आपको बता दें, एक्सोन मोबिल को आखिरकार वेनेजुएला ने क्यों दी है एक बड़ी धमकी? इन सब के बीच क्या भारत और वेनेजुएला की डील हो गई है? और कौन सी वो छह कंपनियां हैं जिसके साथ वेनेजुएला ने डील कर ली है? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कई बार क्या होता है ना, मौके पर चौका मारने के चक्कर में सबसे बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाती है और ऐसा ही वेनेजुएला के साथ हो रहा है। वेनेजुएला का एक लंबा चौड़ा इतिहास रहा है। वेनेजुएला के पास खूब सारा धन संपत्ति है, बहुत सारे तेल गैस हैं, लेकिन ये तेल गैस ही काल बन गए। क्यों काल बन गए? क्योंकि अमेरिका के ऊपर आरोप लगता है कि अमेरिका वेनेजुएला में अपने पसंद की सरकार बनवाना चाहता था और वेनेजुएला के मदुरो ये अपनी कुर्सी छोड़ना नहीं चाहते थे। लेकिन कहते हैं समय बड़ा बलवान और काल बड़ो शिकारी। समय बदल गया। समय इस हिसाब किताब में बदला कि तेल की जरूरत है अभी बहुत सारे देशों को, और इनमें से अमेरिका और यूरोप दोनों ही टॉप के देश हैं जिनको इस वक्त तेल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ज़रूरत तो भारत को भी है, इसलिए क्योंकि बीच-बीच में रूस अपने रूप रंग बदलने लगता है, चाहे वो दबाव के कारण बदले या किसी भी कारण से बदले। अब ऐसे में क्या होता है कि अमेरिका वेनेजुएला के ऊपर से प्रतिबंध हटाने की घोषणा कर लेता है और इस घोषणा का असर क्या होता है वो देखिए। हमने आपको अपनी पिछली खबर में बताया था कि वेनेजुएला के अंदर जो होटल है, प्राइम होटल्स, उनमें भीड़ लगने लगी। जिन होटलों में कोई नहीं जाता था, सुनसान पड़ा रहता था, उनमें भीड़ लगने लगी। किन की? ढेर सारी कंपनियों के एग्जीक्यूटिव्स की। और ये वहां पहुंचे, वहां के बाद ये डील करने पहुंचने लगे और डील में इन्हें सफलता भी मिली है। करीब कहा जा रहा है आधा दर्जन इंटरनेशनल ऑयल कंपनियों ने डील फाइनल की है। और इस आधा दर्जन में आपको जानकर खुशी होगी कि भारत की कंपनी इंडियन ऑयल भी है और ये 2024 तक अपने काम को, प्रोडक्शन को बढ़ाएगी। वैसे आपको बता दें, पहले भी इंडियन ऑयल यहाँ रह चुकी है। समस्या ये है कि जब से प्रतिबंध लगाए गए, इनके इंफ्रास्ट्रक्चर, इनके रिफाइनरी पूरी तरीके से बंद हो गई और अब जब प्रतिबंध हटा लिया गया है तो उसके बाद सारी चीज़ों को शुरू होने में वक्त तो लगेगा। तो 2024 ये मानकर चल रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ शुरू हो जाएंगी। इन सब के बीच में क्या होता है, स्क्रीन पर आप असर देखिए, प्रतिबंध हटाने का असर। कनाडा तुरंत वेनेजुएला के साथ अपने रिश्तों को बेहतर करने के लिए आगे बढ़ जाता है कि हम तुम मित्र हैं, पर इन सब के बीच में पानी फेर देता है वेनेजुएला।
स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, मदुरो ने चेतावनी दी है एक्सॉन मोबिल को कि तुम हमारे वोट में एंट्री लेने की कोशिश नहीं करना। अब ये वोट क्या चीज की वोट हो रही है? ये वोट हो रही है एसिक्यूबो की। अब ये है क्या? तो यहाँ पर सबसे बड़ा गड़बड़ झाला है जो यहाँ 3 दिसंबर को रेफरेंडम होने वाला है और ये रेफरेंडम एसिक्यूबो स्ट्रिप के लिए होने जाने को है। अब यहाँ वोटिंग प्रक्रिया होगी और इस वोटिंग प्रक्रिया में गुयाना भी उबल रहा है। अब गुयाना क्यों उबल रहा है, आखिर ये सारा चीज है क्या, माजरा क्या है, कुछ समझ में नहीं आया होगा। तो आपको बता दें यहाँ एक अलग खेल चालू है और वो खेल क्या चालू है, एक बहुत पुराना विवाद है गुयाना और वेनेजुएला के बीच में। ये जो एरिया देख रहे हैं ना, इस एरिया को लेकर दोनों ही देश लड़ते हैं। गुयाना कहता है कि ये हमारा एरिया है और वेनेजुएला कहता है कि जी नहीं, ये हमारा एरिया है। अब अभी ये सारा बवाल कहाँ से खड़ा हो गया? तो इस बवाल के पीछे हैं गुयाना के प्रेसिडेंट, जिनकी वजह से ये बवाल अभी फिलहाल के लिए खड़ा हुआ है। दरअसल हुआ क्या है कि गुयाना के प्रेसिडेंट कथित तौर पर ये जो इलाका है, इस इलाके में पहुंचे थे एसेक्यूबो में। जब गुयाना के प्रेसिडेंट यहाँ पहुंचे तो वो दिखलाना चाहते थे कि ये जो पूरा इलाका है, ये पूरा इलाका हमारा है, इस पर वेनेजुएला किसी भी तरह का कोई दावा नहीं छोड़ सकता है। अब वेनेजुएला ने क्या कर दिया है, वेनेजुएला एक रेफरेंडम कर रहा है, अपने देश में वोटिंग करवा रहा है कि ये इलाका हमारा है। अब दोनों लड़ क्यों रहे हैं इस इलाके के लिए? एक तो ये इलाका छोटा नहीं है, काफी बड़ा इलाका है। गुयाना अभी जितना है आप समझ लीजिए उससे बड़ा इलाका है जिस इलाके में अभी झंझट चल रहा है कि ये मेरा है, ये तुम्हारा है। और ये रेफरेंडम किस बात का हो रहा है? तो रेफरेंडम इस बात का हो रहा है कि वेनेजुएला के लोग कहेंगे कि ये एसिक्यूबो हमारा टेरिटोरियल एरिया है और इसे मिला लेना है। अब जब मिला लेना है तो किसी भी चीज को मिला लेना इतना आसान तो होता नहीं है। इसका मतलब ये हो गया कि वेनेजुएला हमला करेगा गुयाना के ऊपर, और अगर हम गुयाना के ऊपर हमला होता है तो यहाँ मामला लटक जाएगा। मामला ऐसे लटक जाएगा कि अमेरिका ये सोच रहा था कि यहाँ पर समस्याएं खत्म करते हैं और तेल का व्यवस्था कर लेते हैं, पर यहाँ ऐसा लगता नहीं है। अगर वेनेजुएला और गुयाना यहाँ युद्ध संकट में फंसते हैं तो फिर ये दुनिया के लिए, खास तौर पर यूरोप के लिए, ये एक बहुत बड़ी मुसीबत वाली बात हो जाएगी। अब जैसे ही ये खबर मिलती है वैसे ही अमेरिका यहाँ एक्शन वाले मोड में आता है और स्क्रीन पर आप कटिंग देख सकते हैं। अमेरिका के डिफेंस के अधिकारी गुयाना पहुंचे हैं और गुयाना में अब यहाँ पर बातचीत कर रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि ये झगड़ा और न बढ़े, पर वेनेजुएला के जो मदुरे हैं ना, मदुरे भी उसी तरीके के हैं जिस तरीके के लगभग ऐसे लोग होते हैं जो अपने हिसाब से फैसला लेते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा कच्चे तेल का भंडार वाला देश वेनेजुएला अब क्या नया जंग का मैदान बनेगा, या फिर यहाँ पर जो आर्थिक प्रतिबंधों में ढील दी गई है अमेरिका के पिछले महीने, ये भारतीय रिफाइनरियों के लिए एक बड़ा मौका बनेंगे? क्यों कहा जा रहा है? आपको बता दें, वैसे भारत सहित अमेरिका भी चाहेगा कि यहाँ पर किसी तरीके का कोई युद्ध न हो। क्यों चाहेगा? साल 2019 के बाद ईरान से भारत ने कच्चे तेल खरीदने बंद कर दिए। यहाँ तक कि वेनेजुएला में भी भारत की जो इन्वेस्टमेंट थी वो अटकी पड़ी रह गई। लेकिन इसी बीच क्या हुआ, रूस यूक्रेन का युद्ध हुआ और रूस ने डिस्काउंट में कच्चे तेल की आपूर्ति करके भारत को बहुत बड़े संकट से बचा लिया। पर आगे क्या, आगे तो अब रूस भी खेल रहा है। ऐसे में भारत को और सोर्स चाहिए और भारत ये मानकर चल रहा है कि अगर वेनेजुएला से जिस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट बने हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट कायम रहता है तो फिर हम कम से कम तीन मिलियन बैरल प्रतिदिन आराम से तेल मंगा सकेंगे वेनेजुएला से। अब बहुत कुछ इस बात पर भी निर्भर करेगा कि अभी क्या होता है। और दूसरी चीज, 2024 में होने वाले वेनेजुएला राष्ट्रपति चुनाव कितने निष्पक्ष हैं, क्योंकि यही वो आधार है जिसके बल पर मौजूदा राष्ट्रपति निकोलस मादुरो और अमेरिकियों का समझौता हुआ है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, बहुत सारे बॉन्ड जो पहले अमेरिका ने रिजेक्ट कर दिए थे, उन बॉन्ड को भी अब 2028 तक की सहमति दे दी गई है। यानी वेनेजुएला के पक्ष में लगातार अमेरिका कुछ न कुछ कर रहा है ताकि वेनेजुएला से तेल दुनिया को मिले। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।